हम आपको सागर जिले में स्थित एक ऐसी मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर संत रविदास स्वयं आए थे। उन्होंने ग्रामीण लोगों को अपनी गुरुवाणी से धन्य किया था। वहीं राजा को जब इनके बारे में पता चला था तो प्रसन्न होकर संत रविदास को जमीन दान कर दी थी, लेकिन उन्होंने यह जमीन ना लेकर परमार्थ में लगाने के लिए कहा था, जिसके बाद एक कुंड का भी निर्माण कराया गया था, जिसे रैदास कुंड के नाम से जाना जाता है और यह आज भी मौजूद है। ऐसा कहा जाता है कि 600 साल पहले संत रविदास चित्तौड़गढ़ की यात्रा कर रहे थे। तब वह सागर के कर्रापुर में एक रात रुके थे, जहां उन्होंने दरबार लगाया और गुरुवाणी भी सुनाई थी। जब उनके बारे में उस समय के राजा चंद्रहास को जानकारी लगी तो वह अपनी रानी के साथ संत का आशीर्वाद लेने के लिए उनके पास पहुंचे थे। अपने क्षेत्र में संत रविदास के आने से वह इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने कुछ भूमि दान में दी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि वह संत है, जमीन का क्या करेंगे। तब ग्रामीणों के लिए वहां पर एक तालाब का निर्माण कराया गया था, जो आज भी यहां पर मौजूद है। जय गुरुदेव।